दोस्तों नमस्कार। जिस तरह से आपको हम लगातार ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहे हैं, आज हम प्रतापगढ़ में हैं और विधानसभा बाबागंज में हैं। विधानसभा बाबागंज से प्रत्याशी सुशील गौतम जी हैं, बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी हैं और उनके निवास पर हैं। अभी आप देख रहे हैं उनके घर के सामने जस्ट जो है बाबा साहब की मूर्ति लगी है। हम उस ग्राउंड पे हैं, उस ग्राउंड से आपको ले चलते हैं उनके घर की तरफ और लगातार वो जो है ज़मीनी स्तर को मजबूत करने में लगे हैं। जिस तरह से फील्ड में निकल चुके हैं चुनावी माहौल को लेकर, आइए जानते हैं क्या मुद्दा है क्या नहीं है। चलते रहिए। जिस तरह से आप मकान देख रहे हैं वो लोग भी हैं, हम बात करने की कोशिश करेंगे क्या माहौल है उनके क्षेत्र में, वो लगातार क्षेत्र में निकल रहे हैं, क्या है। हमारे साथ में जो है सुशील गौतम जी जुड़ चुके हैं, हम बात करने की कोशिश करेंगे इनके क्षेत्र में क्या माहौल है, कैसा माहौल है, जो कि लगातार जो है क्षेत्र में निकल रहे हैं, तो क्या रिस्पांस मिल रहा है सर?
सर सबसे पहले तो बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी को बहुत बहुत आभार पूरे जनपद की तरफ से, पूरे प्रदेश के पदाधिकारियों की तरफ से कि हम जैसे कार्यकर्ता को जो हमेशा 2005 से लगातार बहुजन समाज पार्टी में लगे हुए हैं और बूथ से लेके जिला अध्यक्ष चार साल अभी लगातार रहे हैं, जिला पंचायत सदस्य हैं बहुजन समाज पार्टी से, मुझ जैसे कार्यकर्ता को बहन कुमारी मायावती जी ने बुला के टिकट दिया बाबागंज विधानसभा से। सबसे पहले उन्हें आभार प्रकट करते हुए और हम लोग पूरे विधानसभा में बाबागंज में हम लोग जहाँ भी जा रहे हैं सर्व समाज के बीच में जा रहे हैं और घर घर जाके सब लोगों का आशीर्वाद ले रहे हैं। बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। बाबागंज की जनता मन बना चुकी है कि 2022 में बाबागंज विधानसभा को जिताते हुए बहन कुमारी मायावती जी को पांचवीं बार मुख्यमंत्री बनाना है। ये बाबागंज की जनता शपथ ली है और हम लोगों को आश्वस्त कर रही है। हम लोग घर घर जाके आशीर्वाद ले रहे हैं।
विधानसभा बाबागंज जो है दूसरे स्थान पर रन करती थी, अब की बार जो है तीसरे स्थान पर रन की, तो क्या लगता है कैसे जीत करेंगे अब?
हम लोग जब से पहली बार राजनीति हम लोग शुरुआत किए थे, हम लोग इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे, तो यहाँ आदरणीय चंद्रा जी चुनाव लड़े थे, तो हम लोग वहाँ यूनिवर्सिटी से आते थे चुनाव देखने के लिए। तो उस समय हम लोग पूरा चुनाव, पूरा बिहार विधानसभा के अध्यक्ष भी थे, हम लोग पूरा देखे थे। उस समय हम लोग छः सात हज़ार वोट से माइनस हुए थे और हम लोग ज़मीनी स्तर पे पूरे विधानसभा में काम किए हैं। हर गांव में, हर सेक्टर में हमारे पदाधिकारी हैं, सब लोग हम लोगों से मतलब दोस्तियाना संबंध है, सब लोग एकदम से परिचित हैं। तो सब जितने भी कार्यकर्ता हैं, जब से बहन कुमारी मायावती जी का संदेशा आया है कि यहाँ से कार्यकर्ता को टिकट दिया जा रहा है, सारे कार्यकर्ता एकदम ज़मीनी स्तर पे लगे हैं। अन्य पार्टी के लोग अभी सब रोड पे घूम रहे हैं। अन्य पार्टी चाहे भाजपा हो, चाहे सपा हो या अन्य पार्टी हो, सभी पार्टियों में भगदड़ मची हुई है। इधर के नेता उधर जा रहे हैं, उधर के उधर जा रहे हैं, लेकिन बहुजन समाज पार्टी ज़मीनी स्तर पे काम कर रही है। जितने भी बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता हैं, सब हर घर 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 में जाके बहन कुमारी मायावती जी के संदेशों को दे रहे हैं।
क्या बहुजन समाज पार्टी में भी भगदड़ मच सकती है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि बहन बहन कुमारी मायावती जी द्वारा सारे कैंडिडेटों को लगभग उतार दिया गया है, सबकी घोषणा हो चुकी है। जो लोग भी बाकी हैं एक दो दिन में लिस्ट आने वाली है बहन कुमारी मायावती जी से। पूरे उत्तर प्रदेश के सारे सीट फाइनल हो गए हैं। दो जो चार सीट जो है जहां कैंडिडेट कमज़ोर हैं वहां भी बहन कुमारी मायावती जी लगी हैं। बहुत जल्दी सेलेक्ट करके एक दो दिन में पंद्रह जनवरी के आसपास हो सकता है, हाँ, बहन कुमारी मायावती जी की तरफ से लिस्ट जारी हो जाए पूरे उत्तर
अभी अभी जो है मायावती जी ट्वीट कर कहते हैं कि कांग्रेस की पूर्व गृह मंत्री जो है बसपा में शामिल होंगे, क्या कहेंगे?
प्रदेश। बहुजन समाज पार्टी चूँकि सर्व समाज के लोगों को टिकट देती हैं और जिसकी जितनी हिस्सेदारी है उसी हिसाब से उनकी भागीदारी टिकट में भी रहती है। उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सर्व समाज के लोगों को टिकट दिया जा रहा है। जहाँ पे जो लोग क्षेत्र में काम कर रहे हैं, जिनके जहाँ पकड़ है, उनको लाइक किया जा रहा है। जो पार्टी के वरिष्ठ लोग वहाँ अन्य लोग जो आ रहे हैं उनको भी सम्मान दिया जा रहा है पार्टी में।
बात की जाए तो टिकट की, टिकट में जो है बहुजन समाज पार्टी लगभग जो है दो ढाई सौ सीटों की ऐलान कर चुकी है। वहीं समाजवादी पार्टी को लिया जाए तो अभी तक ऐलान नहीं की है, क्या लगता है?
बहुजन समाज पार्टी लगभग साढ़े तीन सौ सीट पहले ही ऐलान कर चुकी है। चूँकि आचार संहिता लगने के बाद अभी मीटिंगें नहीं हो पा रहा है, कैडर कैंप नहीं हो पा रहा है, इसलिए अब बहन कुमारी मायावती जी के यहाँ से लिस्ट आना बाकी है और कभी भी आ सकती है लिस्ट जो है। तो और अन्य पार्टियों के अभी कोई टिकट फाइनल नहीं हुई है। अभी तो एक एक विधानसभा में लोग जो सपा हो भाजपा हो, जो मीटिंग करके सारी भीड़ दिखाई जा रही है, क्योंकि एक बीस बीस पच्चीस पच्चीस लोगों को लालच दिया गया है कि आपको टिकट मिलेगा, आपको टिकट मिलेगा। तो अब एक एक लोग को टिकट मिलेगा, हर पार्टी में भगदड़ मच जाएगी। और बहन कुमारी मायावती जी का जो भी कैडर कैंप रहा है, सतीश चंद्र मिश्रा जी का प्रोग्राम हुआ, हर जिले सुरक्षित सीटों पे हुआ, मंडल में हुआ, बहुत अच्छी भीड़ हुई है। जितना उनके बीस बीस कैंडिडेट लेके आए, वहाँ एक एक BSP के एक एक कैंडिडेट उतनी भीड़ इकट्ठा किया था। इसलिए बहन कुमारी मायावती जी की तरफ से ना कोई भगदड़ मचने वाली है, शांति तरीके से जो बहन कुमारी मायावती जी को संदेशा है घर घर पहुँचाया जा रहा।
चुनाव जीतने के लिए क्या मुद्दा है?
चुनाव जीतने के लिए चार चार बार बहन कुमारी मायावती जी की सरकार रही है। पूरा प्रदेश जानता है कि बहन कुमारी मायावती जी की जैसे ही सरकार आती है, लाइन आर्डर एकदम मेंटेन होता है। गरीबों के लिए जो भी तमाम वैकेंसी इधर रोजगार सब बेरोजगार बच्चे टहल रहे हैं, चाहे बीएड किए हों, बीटीसी किए हों, अन्य डिग्री लेके सब पकौड़े बेचने की बात हो रही है बीजेपी के द्वारा। और बहन कुमारी मायावती जी की जैसे ही सरकार बनती है, जितने भी बैकलॉग की भर्ती होती है, तमाम नए नई भर्ती है, सफाई कर्मी की भर्ती हुई, एक लाख आठ हज़ार जो है नई भर्ती किया गया, उसमें जो गरीब मजदूर लोग थे उनको रखा गया। ऐसे ऐसे तमाम नए भर्तियां भी बहन कुमारी मायावती जी की जितनी भी सीटें खाली है तुरंत बहन कुमारी मायावती जी भरने का काम करती हैं।
हम लोगों के साथ में जो है विधानसभा बाबागंज के अध्यक्ष राकेश कुमार जो हैं, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे चुनाव के बारे में क्या कहते हैं, क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो मैं आदरणीय बहन जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि हमारे बीच के बहुत ही कर्मठ जुझारू कार्यकर्ता जो हम लोगों के साथ पूरे कार्यकर्ताओं के साथ कंधे से कंधा मिला के चलते हैं, आपको टिकट दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आभार देता हूं बहन जी को। और चुनाव की तैयारी हम लोगों की अच्छी चल रही है। संगठन हमारा पहले से मजबूत हो जाता है। बहुजन समाज पार्टी का संगठन जो है अन्य पार्टियों की अपेक्षा बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, ग्राउंड लेवल पर होता है। तो।
कार्यकर्ताओं की कमी नहीं है, हर बूथ पे आप प्रत्याशी जा रहे हैं, हर बूथ पे कार्यकर्ता मिल रहे हैं, लोगों से संपर्क करवा रहे हैं, अच्छा संदेश जा रहा है, लोग जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं। और कार्यकर्ता वैसे भी बगैर प्रत्याशी के अपने अपने सेक्टर, अपने अपने बूथों पर लगे हुए हैं, समर्थन मिल रहा है, सीट हम लोग जीतेंगे।
कहा जाता है कि जो है कार्यकर्ता सेक्टर पे मौजूद नहीं रहते हैं।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। कार्यकर्ता जो है सेक्टर मजबूत मौजूद रहते हैं और बराबर बहुजन समाज पार्टी का जो कार्यकर्ता होता है, चाहे उसको कुछ मिले या ना मिले, वो मिशन के लिए, मूवमेंट के लिए, बहुजन महापुरुषों का जो मिशन है उसको आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि वो, वो लोग कैडर बेस के कार्यकर्ता होते हैं। मान्यवर साहब के ज़माने से बहुत अभी अभी भी बहुत लोग, बहुत कार्यकर्ता ऐसे हैं जो मान्यवर साहब के ज़माने के हैं और वो लोग अपना काम करते रहते हैं सेक्टर में। और जो नए बनाए जाते हैं वो भी जो है कैडर देकर बनाया जाता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, वो मौजूद रहते हैं। जो ऐसी बात आती है वो भ्रम फैलाया जाता है।
बसपा मुखिया मायावती जी अब कहती हैं कि युवा की भागीदारी 50 परसेंट बहुजन समाज पार्टी में है, तो यहाँ पे काफ़ी युवा भी हैं, बात करने की कोशिश करेंगे, क्या कहते हैं वो, क्या कहेंगे युवा के बारे में।
देखिए, माननीय बहन कुमारी मायावती जी का निर्देश है कि बहुजन समाज पार्टी में 50 परसेंट युवाओं की भागीदारी होनी चाहिए और हमारा सौभाग्य है कि ये बाबागंज विधानसभा में हमें जो प्रत्याशी मिला है ये युवा है। तो हम लोग 120 से 100 नहीं 120 की रेस से दौड़ेंगे और चुनाव प्रचार करेंगे और रिजल्ट अच्छा लाएंगे। और जैसे सुशील भाई यहाँ के जिला पंचायत सदस्य और जनता का मुद्दा उठा रहे हैं, हमारी उम्मीद है और जहाँ तक हम समझते हैं कि विधानसभा में पहुंचकर समाज के लिए संघर्ष करेंगे, वहाँ पर भी समाज का मुद्दा उठाएंगे।
अब युवा भी ठान चुका है जो है 2022 में BSP की सरकार बनाने के लिए।
बहुजन समाज पार्टी जिंदाबाद,
जिंदाबाद जिंदाबाद।
बहुजन समाज पार्टी जिंदाबाद, बहन कुमारी मायावती जी जिंदाबाद, बहन कुमारी मायावती जी जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद। जिंदाबाद।